नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका दैनिक राशिफल। सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। अप्रैल सोमवार का दिन है। चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि और नक्षत्र है। उत्तर फाल्गुनी व्याघात नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त है सुबह से दोपहर तक और राहु काल का समय शाम चार बजे से शाम सात बजे तक। राहु काल के समय में कोई भी नया और शुभ कार्य न कर विघ्न आ सकती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। वृषभ राशि आज का दिन आपके लिए ठीक है, अच्छा है। करियर में सफलता प्राप्ति के योग हैं। मानसिक चिंताएँ समाप्त होंगी। नौकरी करते हैं, कार्य क्षेत्र में अपने विरोधियों से बस थोड़ा सावधान रहिएगा, क्योंकि वह आपको परेशान करने का प्रयास कर सकते हैं, तो थोड़ा सा सावधानी की आवश्यकता है। जो व्यापारी भाई हैं, आज आलस्य मत कीजिए। रुके हुए तमाम कार्यों को पूरा करने के लिए आप प्रयास करें, वह पूरा हो जाएगा, उन्नति होगी। जो युवा वर्ग है, अपनी दिनचर्या में थोड़ा बदलाव लाए। दिन की शुरुआत योगा, एक्सरसाइज और सकारात्मक मानसिकता के साथ करें। जो विद्यार्थी हैं, पढ़ाई को नियमित करना है। जैसे तमाम कार्य आप करते हैं वैसे ही कीजिए और अपने जीवन में सफलता आपको तभी मिलेगा, इसलिए खूब मेहनत करें। घर का माहौल आज शांत रहेगा, लेकिन आपको भी अपनी वाणी पर कंट्रोल रखना है। कुछ भी ऐसा वैसा मत बोलिएगा। दूसरा, आज के दिन खास कर देखिए, थोड़ी सी लापरवाही आपको लक्ष्य से भटका जाएगा, इसलिए बहुत संभल कर आज अनावश्यक खर्च मत करें। नए काम की शुरुआत आज हो सकती है। खाने पीने की वस्तु का दान करें तो उत्तम रहेगा। आज के दिन मानसिक चिंताएँ भी समाप्त हो रही हैं। गलत कार्यों पर ध्यान न देकर अपने कार्यों के प्रति समर्पित रहेंगे तो उत्तम है। स्वास्थ्य पहले के अपेक्षा आज बढ़िया रहेगा। आज थोड़ी व्यस्तता है, भाग दौड़ है, आप व्यस्त हैं। हालाँकि निर्णय लेने की क्षमता से लाभ होगा। आपके रुके हुए कार्य बनेंगे। आपको यदि किसी काम में निवेश करना पड़े तो कर सकते हैं, आगे चलकर लाभ देगा। शाम के वक्त किसी मांगलिक कार्यक्रम में सम्मिलित हो सकते हैं, तो किसी बड़े काम को करने के लिए आज दिन उत्तम है। मांगलिक कार्यक्रम के भी पूरा होने का या फिर घर परिवार में होने के योग है। आज देखिए, परिवार में जैसे विवाह वगैरह तय हो सकता है और सामाजिक क्षेत्र में कायत लोगों को महिला मित्रों से दूरी बनाकर थोड़ा रखना चाहिए। जिम्मेदारियों में डील ना दें। जो भी वादा आपने किया है अपनों से, उसको समय रहते पूरा करें। अब देखिए, मेहनत लगन से सभी कार्य कीजिए। शैक्षणिक कार्यों में और मेहनत करें। मेहनत से सफलता है, नहीं तो व्यवधान आएगा। धन के मामलों में समझदारी से खर्च कीजिएगा और प्रॉपर्टी वाहन खरीदने के योग भी बने हुए हैं।
सोच समझकर आप ले सकते हैं। आजीविका के क्षेत्र में जो भी व्यक्तिगत समस्याएं हैं उनको आज वो चीज़ें को दूर रखें, नहीं तो दिमाग डिस्टर्ब होगा और वाद विवाद किसी भी तरह का किसी से ना हो, खासकर उच्चाधिकारी से संभल कर रहिएगा। व्यापार में लाभ वृद्धि है। शेयर मार्केट, लॉटरी, जुआ, सट्टा, दलाली में लगे कार्यों को करने वाले लोगों को सफलता ज़्यादा मिलेगी और व्यापारी हैं तो अच्छा बिक्री होगा, धन आएगा। लेकिन थोड़ा सा लेन देन में संभल कर संपत्ति संबंधी चीज़ों में थोड़ी भाग दौड़ है। भोग विलास की वस्तुओं पर थोड़े खर्चे हैं, लेकिन आज दिन ओवरऑल समय उत्तम है। शुभ रंग लाल भाग्य साथ निभाएगा। प्र और आज भाग्यांक रहेगा आपका चार, तो बिना झंझट विश्राम कर पाएंगे। लेकिन आज के दिन जो लोग आपसे हमेशा पैसा मांगते हैं उनसे ज़रा संभल कर लोगों को धन ना दें। एक तरफा प्यार खतरनाक होगा, लेकिन जो लोग दोनों तरफ से दोनों एक दूसरे से प्रेम करते हैं उनके लिए समय अनुकूल है। खाली समय में कुछ ऐसा करेंगे जो हमेशा आप सोचा करते थे, यानी समय अनुकूल है, लेकिन प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन का थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है। धन्यवाद।